अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to Psych Student. I hope and pray कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी हों मज़े से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हों। आज हम पढ़ेंगे कोर्स कोड PSY404 का lesson number 4, that is treatment. इसमें हम कवर करेंगे Topic 15 to 16। Treatment देखते हैं सबसे पहले क्या होता है। उन्होंने कहा है कि किसी भी पेशेंट के अबनॉर्मल बिहेवियर को नॉर्मल बिहेवियर में कन्वर्ट करना, चेंज करना और इसको चेंज करने में जो प्रोसीजर होता है उसको ट्रीटमेंट या थेरेपी कहा जाता है। इस प्रोसीजर को ट्रीटमेंट कहा जाता है। प्लानिंग का ट्रीटमेंट, अब हम इस ट्रीटमेंट को कैसे प्लान करते हैं कि हमने किसी भी पेशेंट को क्या ट्रीटमेंट देना है। सबसे फर्स्ट पे है कि सफरर, पेशेंट, क्लाइंट। अब उन्होंने जो पेशेंट है उसको तीन नाम दिए हुए हैं, sufferer, patient, client who seeks relief from the healer. Healer मतलब कि जो साइकोलॉजिस्ट है, जो साइकेट्रिस्ट है, ठीक है, जो क्लिनिशियन है, वो रिलीफ लेने आता है किसी भी हीलर से। A trained socially accepted healer therapist. अब हीलर उधर यहाँ पे उन्होंने जो क्लिनिशियन है उसको भी दो नाम दिए हुए हैं, हीलर या थेरेपिस्ट। उन्होंने कहा कि whose expertise is accepted by the sufferer and his or her social group. अब जो थेरेपिस्ट है, जो हीलर है, जो एक एक ट्रेंड बंदा है जिसे सोसाइटी एक्सेप्ट करती है, ठीक है, जो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट है, वो और उससे तमाम जो सोशल ग्रुप है उन्हें उससे रिलीफ मिल चुका है, जो उससे ट्रीटमेंट करवा चुके हैं, वो उसका ट्रीटमेंट करेगा। A series of contacts between the healer and the sufferer. और जो हीलर है और सफरर के दरमियान कॉन्टैक्ट्स की सीरीज, मतलब बहुत ज़्यादा वो आपस में कॉन्टैक्ट करेंगे। पहले क्या होगा कि उसके पास अपॉइंटमेंट बुक होगी, बाद में वो उसको उसके टेस्टिस होंगे डिफरेंट, और फिर उसको बताएगा उसको क्या, इस तरह की डिफरेंट जो है वो अपॉइंटमेंट्स, मतलब कि different series of contacts through which the healer, एक minute, through which the healer tries to produce. In series के दौरान जो थेरेपिस्ट है, जो हीलर है, वो कोशिश करेगा कि वो उसके इमोशंस को, स्टेट्स को, एटीट्यूड और बिहेवियर्स को चेंज कर सके, जो कि नहीं ठीक, जो एबनॉर्मल है उनको नॉर्मल कर सके। Treatment plan, treatment teams includes the following. अब उन्होंने कहा है कि जो ट्रीटमेंट टीम है उसके अंदर कौन कौन से लोग शामिल होते हैं। सबसे पहले साइकेट्रिस्ट है। Psychiatrist is a medical professional, ये मेडिकल प्रोफेशनल होते हैं और इन्हें एज अ डॉक्टर ट्रेन किया जाता है। साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो डायग्नोज करते हैं थेराप्यूटिक इंटरवेंशंस एंड रिप्लेस करते हैं प्रिवेंशंस में, और मतलब कि प्रिवेंशंस को रिप्लेस करने में और थेराप्यूटिक इंटरवेंशंस में, डायग्नोसिस में हेल्प करते हैं psychologist. Social workers follow up the social and familial problems of the client. After getting connected to family in natural sitting, natural sitting, they bring back the information to the team. Social workers जो होते हैं वो जो भी क्लाइंट है, जो भी सफरर है, उसकी फैमिली से मिलते हैं, उनके साथ नेचुरल सिटिंग करते हैं, उनसे जानते हैं उसके बैकग्राउंड्स के बारे में के ताकि वो फिर जब वो भी जो इंफॉर्मेशन पेशेंट के बारे में उन्हें उनकी फैमिली से, उसके सोशल सर्कल से मिलती है, उसे लाके अपनी टीम को देते हैं।
हेल्पिंग स्टाफ, हेल्पिंग स्टाफ भी होता है जिसके अंदर साइकेट्रिक नर्सेज होती हैं जो कि साइकेट्रिक पेशेंट्स की केयर करती हैं। Family informal plays an important role. उन्होंने कहा है कि इसके ट्रीटमेंट के अंदर, पेशेंट के ट्रीटमेंट के अंदर फैमिली भी एक अहम किरदार अदा करती है कि वो उस पेशेंट का ख्याल रखते हैं, उस पेशेंट की इंफॉर्मेशन बताने में डॉक्टर को उसकी हेल्प करते हैं। टॉपिक सिक्सटीन में हम सिक्सटीन में हम पढ़ेंगे मोडेलिटी ऑफ ट्रीटमेंट, इलाज का तरीका। Treatment decisions begin with assessment information and diagnostic decisions to determine a treatment plan using a combination of idiographic and nomothetic information. उन्होंने कहा है कि आप मतलब अगर आप किसी का भी ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं तो आपको पहले जानना होगा कि उसकी किस किस्म का उसे डायग्नोस है, कौन सा डिसऑर्डर है, उसके बारे में आप इंफॉर्मेशन लेंगे और फिर आप उसके ट्रीटमेंट प्लान को डिटरमाइन करेंगे। मतलब कि ट्रीटमेंट प्लान तैयार करने से पहले, ट्रीटमेंट प्लान बनाने से पहले आपको जो क्लाइंट है, जो पेशेंट है, उसके डिसऑर्डर का पता होना चाहिए कि उसको क्या बीमारी है, ठीक है, वो क्यों आपके पास आया। पहले आपको उसके डिसऑर्डर का पता चलेगा, उसके बाद आप उसके उस डिसऑर्डर के को अपने सामने रखते हुए उसका ट्रीटमेंट प्लान तैयार कर सकेंगे। Client requires medicine which is not necessary for all clients or the client needs psychotherapy. उन्होंने कहा कि क्लाइंट्स को जो मेडिसिन दी जाती हैं, ज़रूरी नहीं कि वही मेडिसिन तमाम क्लाइंट्स के लिए हों, और क्लाइंट्स को साइकोथेरेपी की भी ज़रूरत होती है। A treatment using various therapeutic techniques which may be different for different clients. हर जो ट्रीटमेंट दिया जाता है डिफरेंट थेराप्यूटिक टेक्निक से, वो हर क्लाइंट के लिए डिफरेंट होता है, ठीक है। डिफरेंट क्लाइंट्स के लिए डिफरेंट थेराप्यूटिक टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती हैं, क्योंकि हर जो भी एक पेशेंट है उसकी जो उससे मर्ज होगा उसके मुतालिक उसका ट्रीटमेंट प्लान होगा, उसके मुताबिक उसका ट्रीटमेंट प्लान होगा। Some clients require a combination of both medication and therapy. और उन्होंने कहा कुछ क्लाइंट ऐसे होते हैं जिन्हें मेडिकेशन की भी जरूरत होती है, उन्हें मेडिसिन भी दी जाती हैं और थेरेपी की भी जरूरत होती है, उनकी थेरेपी भी की जाती है। Following are today's leading theories and profession with reference to psychotherapy. Psychotherapy की के लिए मतलब कुछ उन्होंने यहाँ पर थ्योरीज बताई हैं जो उनसे इस्तेमाल की जाती हैं साइकोथेरेपी करने के लिए। सबसे पहले सोशियो कल्चरल, आप फोकस करते हैं सोशल एंड कल्चरल एस्पेक्ट्स पे, क्लाइंट के प्रॉब्लम्स के मतलब सोशल और कल्चरल एस्पेक्ट्स पे फोकस करते हैं और उसको कैसे फोकस किया जाता है, इस चीज़ को सोशियो कल्चरल में बयान किया गया। साइकोएनालिटिक जो कि फ्राइडियंस ने दी, हम जानते हैं न्यू फ्राइडियंस ने। ह्यूमनिस्टिक, एग्जिस्टेंशियल, कॉग्निटिव, बिहेवियरल जिसके अंदर behaviour therapy, classical and operant conditioning and mixture of those. Biological, pharmacological treatment इसके अंदर किया जाता है। तो ये हमारा शॉर्ट सा लेसन नंबर फोर था जिसे हमने कवर किया है कि ट्रीटमेंट क्या होता है, ट्रीटमेंट प्लान कैसे तैयार किया जाता है और किन थ्योरीज की बेस पर साइकोथेरेपी होती है और कौन कौन सी जो ट्रीटमेंट टीम होती है उसके अंदर कौन कौन से लोग शामिल होते हैं। तो इजी सा लेसन था, आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। लास्ट में वही रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज़।